सतना शहर के समीपी गांव सोहावल में एक निगरानी शुदा बदमाश की धारदार हथियार से प्रहार कर हत्या कर दी गई। उसका शव देर रात सड़क किनारे पड़ा मिला। पुलिस ने शव का पोस्टमार्टम कराकर तफ्तीश शुरू कर दी है। जानकारी के मुताबिक सिविल लाइन थाना अंतर्गत शहर के समीपी ग्राम सोहावल में एक युवक की हत्या कर दी गई है। मृतक की पहचान बाबूलाल केवट उर्फ लल्लू, पिता रामचरण केवट, उम्र पैंतालीस वर्ष, निवासी सोहावल के रूप में हुई है। वह सिविल लाइन थाना के रिकॉर्ड में दर्ज एक निगरानी शुदा बदमाश था। बाबूलाल उर्फ लल्लू का रक्त रंजित शव सतना पन्ना रोड पर स्थित डी एन सी रिजॉर्ट के बाजू से सोहावल के तरहटी मोहल्ला जाने वाली सड़क के किनारे पड़ा मिला। शव के पास ही उसकी बाइक भी पड़ी थी। लल्लू के चेहरे, सिर और गर्दन पर धारदार हथियार से वार किए जाने के निशान थे। सूचना मिलते ही सिविल लाइन थाना प्रभारी रूपेंद्र राजपूत फोर्स के साथ मौके पर पहुंचे और शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया। पुलिस ने घटना की जांच शुरू कर दी है। शुरुआती जांच में राजेंद्र मल्लाह, पिता हेमराज मल्लाह, उम्र बीस वर्ष, निवासी सतधार का नाम संदेह के दायरे में आया है। हालांकि मृतक और संदेही की उम्र में काफी अंतर है, लेकिन दोनों शराबखोरी के बाद अक्सर आपस में उलझते और झगड़ते रहते थे। पुलिस ने आरोपी को शीघ्र ही पकड़ लेने का दावा किया है।